Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? मैं बढ़िया हूँ। आज की वीडियो थंबनेल टाइटल देखो आप लोगों को पता चल गया होगा किस टॉपिक पे है। तो गाइस मैं यहाँ पे आप लोगों को बता देती हूँ, मैं यहाँ पे कुछ अपने blouse collection आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। ये मेरे सारे के सारे डिजाइनर ब्लाउज है जिसको मैंने खुद अपने हाथों से स्टिच किया है। तो आप इस वीडियो को देख के और इन सब ब्लाउजों का स्क्रीनशॉट लेके अपने लिए स्टिच करवा सकते हो, या फिर अगर आप स्टिच करते हो तो खुद स्टिच कर भी सकते हो। तो मैं यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगी और मतलब आपको ये भी बताऊंगी कि इन सब की प्राइजेस सिलवाने के, स्टिच करवाने के बाद प्राइजेस कितनी आपको पड़ सकती है। तो चलो आपको दिखाती हूँ। तो फर्स्ट मैं यहाँ पे आपको अपना ये वाला दिखाऊंगी। आगे से इसका नेक देख सकते हो आप इस तरह से, और इसका बैक साइड इस तरह से मैंने बनाया है, आप देख सकते हो। इसके आगे और पीछे के नेक दोनों सेम है। इस तरह से आप, मैंने यहाँ पे इस पे गोल्डन कलर का लेस अटैच किया है, इससे बहुत ज़्यादा अच्छा लुक आता है। और फिर उसके बाद नीचे से इस तरह से है, आप देख सकते हो। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले भी सकते हैं। यहाँ पे मैंने हुक लगवा, हुक लगा हुआ है नीचे और ऊपर भी। ये बैक से ही बंद होता है और आगे बिल्कुल सिंपल है गाइस। ये पहनने के बाद बहुत बढ़िया लुक आता है। और इसकी स्टिचिंग की प्राइसेस की बात करें तो 200 या 150 के अराउंड में हो जाएगा अगर आप किसी से स्टिच करवाते हैं तो। और बात करें इसकी स्लीव की, तो स्लीव भी छोटी सी मैंने इसमें लगाया हुआ है। ये पहनने के बाद बहुत बढ़िया लुक आता है। अगर मेरे पास इसकी स्क्रीन से शॉर्ट में वीडियो के ऊपर लगाती जाऊंगी, वहां से आप लोग देख सकते हो। तो गाइस सेकंड मेरा यहाँ पे ये ग्रीन कलर का है। इसका भी आगे का नेक कुछ उसी तरह से है। मुझे आगे का नेक डीप बिल्कुल भी नहीं पसंद है। और इसके स्लीव में मैंने कुछ इस तरह से डिजाइन बनाए हुए हैं, ये बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं। और आगे के नेक पे इस तरह से लेस मैंने अटैच किया है, इससे बहुत बढ़िया लुक आता है गाइस। और इसका बैक साइड मैंने कुछ इस तरह से बनाया है, आप देख सकते हो। ये पोटली वाला है, वन मिनट गाइस, ये पोटली वाला है, ये बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है।
ये पोटली के अंदर से ही मैंने हुक लगाया है इसमें। ये भी पहनने के बाद बहुत बढ़िया लुक आता है, आप देख सकते हो। पोटली मैंने इस तरह से अटैच किया है, फिर उसके ऊपर से मैंने हुक यहाँ पे अटैच कर दिया है और उसके बाद मैंने यहाँ पे हुक लगाने के लिए अटैच किया है। गाइस उसके बाद यहाँ पे दो डोरी मैंने लगाई हुई है। वन मिनट गाइस, आप देख सकते हो। ये पहनने के बाद बहुत बढ़िया लुक आता है गाइस, आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, आप देख सकते हो। और एक बात का हमें या ख्याल रखना चाहिए कि जब हम अपने शोल्डर को कुछ इस तरह से बनाते हैं तो हमें अपने स्लीव्स को छोटा ही हमेशा रखना चाहिए, दो इंच से कम ही होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आप देख सकते हो आगे भी मैं बिल्कुल सिंपल है और पीछे कुछ इस तरह से है। और इसके प्राइजेस की बात करें तो गाइस ये टू हंड्रेड के अंदर में ही आपकी इसकी स्टिचिंग हो जाएगी। और इसके बाद मेरा थर्ड यहाँ पे ये वाला है, आप देख सकते हो। इसके पीछे का नेक वी शेप में है। आप चाहे तो गाइस इसको आगे से आगे के साइड में हुक लगा सकते हो या पीछे के साइड में। पीछे के साइड में हुक लगवाने से ब्लाउज का लुक बहुत अच्छा आता है गाइस। आप चाहो तो इसको पैडेड ब्लाउज भी स्टिच करवा सकते हो। और इसके आगे का प्रिंसेस कट है। और मेरे सारे ब्लाउजेस के नेक को आपको आगे वाला इतना ही मिलेगा। मुझे डीप नेक आगे से बिल्कुल भी नहीं पसंद है गाइस। आगे भी इसके थोड़ा सा गाइस ये बिल्कुल राउंड में नहीं है, आगे से थोड़ा सा वी शेप में है ये। ये बहुत बढ़िया। और इसकी स्लीव्स की बात करें तो आप देख सकते हो इसकी स्लीव्स कुछ मैंने इतनी बड़ी बनवाई है, ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। इस सबका स्क्रीनशॉट मैं ऊपर लगाती जाऊंगी, आप वहाँ से देख लेना। ये बहुत ज़्यादा प्रीटी है, बहुत ज़्यादा बढ़िया लुक आता है इन सबको पहनने के बाद गाइस। इसकी भी स्टिचिंग की बात करें तो हम ये जब मैंने इसको खुद स्टिचिंग करवाया था तो मेरे टू हंड्रेड का पड़ा था और काफ़ी टाइम पहले मैंने इसको स्टिचिंग करवाया था, ये मैंने खुद नहीं स्टिच किया था। और उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट ब्लाउज है आप देख ही सकते हो जो मैंने पहना है, ये बहुत ज़्यादा बढ़िया लुक है इसका। ये पहनने के बाद बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल भी रहता है पहनने के बाद। और इसकी स्लीव्स कुछ इस तरह से है गाइस, आप देख सकते हो।
और इसके पीछे का नेक बिल्कुल राउंड में है और आगे से भी। गाइस अगर इनमें से आपको कोई भी ब्लाउज स्टिचिंग की डिज़ाइन आपको चाहिए तो आप हमसे ज़रूर शेयर करिएगा, मैं उसकी अलग से एक वीडियो आपके लिए डालूंगी। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। गाइस अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ बिना सब्सक्राइब करे मत जाइएगा। मैं मिलूंगी एक नई वीडियो।